Hello students, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं बेटा आपकी कार्यपत्रिका 37 के बारे में। विज्ञान विषय की है जो कक्षा सात की है और यहाँ पर बेटा आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है और आज की तिथि क्या है सात बारह दो हज़ार इक्कीस। बेटा इस कार्यपत्रिका को चालू करने से पहले बता दूँ कि अब क्या है हमारे यहाँ डेली विनर्स का अनाउंसमेंट किया जाएगा बेटा और डेली विनर को क्या है प्राइज़ दिया जाएगा। तो बेटा रोज़ आपको प्राइज़ जीतना है तो उसके लिए आपको बस इतना करना है करना है वीडियो को लाइक, चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब और साथ ही साथ कमेंट करना है। और कमेंट बेटा जिसका हमें बेस्ट कमेंट लगेगा हम उस बच्चे को क्या है प्राइज़ देंगे और डेली तीन बच्चों को हम लोग प्राइज़ देने वाले हैं। साथ ही साथ वीकली कॉन्टेस्ट भी चलेगा जिसमें संडे को एक विनर अनाउंस किया जाएगा, उसे भी प्राइज़ मिलने वाला है। तो बेटा वो बच्चा क्या करेगा जिसे संडे कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर रहा है उसे वीडियो को लाइक कर लेना है, चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब, फुल वीडियो को वॉच करते हुए कमेंट जरूर करना है। साथ ही साथ इसके लिंक को अपने फ्रेंड्स के बीच में क्या करना है बेटा शेयर करना है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। इसमें दिया गया प्रकाश। समतल दर्पण द्वारा बनाने बनने वाले प्रतिबिंब की विशेषताएं। समतल दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंब वस्तुओं के आकार के हो के समान के होते हैं। समतल दर्पण के प्रतिबिंब सीधे होते हैं। एक समतल दर्पण में बनने वाला प्रतिबिंब जो है दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर वस्तु के सामने होता है। कहने का मतलब क्या है, देखिए मैं आपको समझाता हूँ। मान लीजिए ये क्या है, एक दर्पण है। इस दर्पण के सामने एक ये वस्तु रख खड़ा है, एक कोई आदमी, तो उसकी जो ऊंचाई होगी, लंबाई होगी, उसी तरीके से ये क्या होगा, ऊंचा और लंबा आदमी होगा, ठीक है, जो दर्पण में बनेगा, ठीक है, सेम वैसा ही होगा जैसा इसमें दिखाया जाएगा। साथ ही साथ अगर इस दर्पण से इस वस्तु, इस व्यक्ति की दूरी मान लीजिए एक्स मीटर है, तो इस दर्पण में बनने वाला जो प्रतिबिंब होगा वो भी एक्स मीटर की दूरी पर ही बनेगा, ठीक है। तो ऊंचाई और दूरी इनकी क्या होती है, समान होती है। चलिए देखते हैं आगे क्या दिया गया है। आइए एक समतल दर्पण में बनने वाली विशेषताओं के बारे में समझने के लिए क्रियाकलाप करते हैं। गतिविधि, एक शतरंज का कार्डबोर्ड लें या चार्ट में क्या कर लें, के सामने क्या करें, चौंसठ वर्ग बना लें आठ गुणे आठ के, ठीक है। तो आगे देखिए क्या करना है, इस कागज़ के मध्य में एक चोटी, छोटी रेखा खींचें और रेखा के समतल दर्पण का प्रतिबिंब लगा दें, ठीक है। और क्या करें, इसकी जो छोटा छोटी वस्तु लें, जैसे शार्पनर हो गया, पेंसिल हो गई, लोहे की कील हो गई, इसे दर्पण के सामने चौथे वर्ग पर सीमा से रखें, यानी इस दूरी से चौथे वर्ग पर वर्ग पर रखें और इसके बाद प्रतिबिंब की स्थिति देखें। तो जो प्रतिबिंब होगा वो भी कैसा होगा, चौथे वर्ग में होगा, ठीक है। वह कैसा होगा, चौथे वर्ग में बनेगा। इसके बाद क्या है बेटा, उसी दूरी उसी वस्तु को फिर क्या करें, क्या करें, पांचवें सातवें वर्ग में रखें तो उसका प्रतिबिंब भी पांचवें सातवें वर्ग में बनेगा। तो यहाँ पर देखिए नीचे दी गई तालिका का अवलोकन करें, वस्तु की स्थिति क्या है, चौथे वर्ग, पांचवें वर्ग और सातवें वर्ग में। दर्पण में बनने वाला प्रतिबिंब भी कहाँ होगा, तो वो हैगा चौथवे वर्ग में।
पांचवें वर्ग और सातवें वर्ग यहाँ आप लिख देंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या दिया गया। उपयुक्त क्रियाकलाप में उपयुक्त वस्तु के समतल दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंब की विशेषताएं लिखें। तो बेटा इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा, इसका आंसर आपका हो जाएगा ये तीन जो विशेषताएं हैं तीनों में से कोई भी आप दो लिख देना, ये उत्तर नंबर दो हो जाएगा, ठीक है। आगे आपकी कार्यपत्रिका होती है यहाँ समाप्त। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल subscribe करना और ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना, ठीक है। धन्यवाद प्यारे बच्चों।